इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह और बालों को फिर से उगाने में मदद करता है। यह आपके स्कैल्प पर बालों के रोम में रक्ट के प्रवाह को बढ़ाता है, जो बालों की कोशिका मृत्यू को रोकता है और नए बालों के विकास को भी बढ़ाता है। यह एक हॉमोन का उत्पादन भी रोकता है जो अत्यधिक बालों के जड़ने या गंजापन का कारण बनता है और बालों के विकास को भी बढ़ाता है। यह गंजापन या खोपड़ी के शीश पर पतले होने के लिए सबसे प्रभावी है लेकिन सामने की ओर कम प्रभावी है या हेरलाइन घटती है। यदि आप कई वर्षों से गंजे हैं या बालों के जड़ने का एक बड़ा क्षेत्र है तो लाब की संभावना कम है। पुरुशों और महिलाओं के लिए बायोडान से एफ हैर लोशन अचानक या असपश्टी कृद बालों के जड़ने के लिए उप्योग नहीं है। इसे एक सुरक्षित दवा माना जाता है। हाला कि जो बाल दुबारा उगाए हैं वे कुछ महीनों के बाद गायब हो सकते हैं। बालों का फिर से बढ़ना आपके मूड, आतमसम्मान के साथ साथ आपकी उपस्थिती के लिए भी फायदे मंध हो सकता है। लेकिन लाब पाने के लिए आपको इसका नियमित रूप से उप्योग करने की आवश्चकता है। यह उत्पात केवल पुरुशों के लिए है और महिलाओं में इसका उप्योग नहीं किया जाना चाहिए। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इस दवा का प्रयोग खुराक और अवधी में करें। उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें। पुरुश होमोन के उत्पादन को रोकता है जो बालो के विकास को रोकता है जिससे गंजेपन की प्रक्रिया उलट जाती है और बालो के जढ़ने को रोका जा सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें।